Hello friends, welcome to my channel Pooja Patel. इस वीडियो में मैं समझाने की कोशिश करूंगी कि Theory of Computation में Automata और Finite Automata क्या होता है। तो पहले हम समझते हैं कि Automata क्या होता है। The abstract machine is called the Automata. इसमें आ, क्या होता है कि हमें आ, एक विजुअलाइज करना है कि कोई मशीन कैसा होगा, जिसको हम फाइन Finite Automata कह देंगे। अभी Automata में क्या होगा, आ, हमें जो पैटर्न हमें मैच करवानी है वो हम Finite Automata का यूज़ करके हम मैच करवा सकते हैं। जैसे कि A A B A B A B A B whatever zero one zero zero one one zero zero ऐसे, तो हमारे पास Finite Automata आ जाएगा। Finite Automata are use to recognise patterns, मतलब कि हमें कोई पैटर्न्स फाइंड आउट करनी हो तब हम Finite Automata यूज करेंगे। At the time of transition the automata can either move to the next state और stay in the same state. मतलब कि Finite Automata में क्या होगा, या तो वो दूसरे स्टेट में पास होगा या फिर वो खुद ही जो उसका सेल्फ स्टेट है उसी में वो पड़ा रहेगा। फिर आता है टाइप्स ऑफ Automata. तो उसके दो टाइप्स है, DFA and NFA, deterministic finite automata and non deterministic finite automata. अभी एक्चुअल Automata हम बनाते कैसे हैं? The automation consist of the states and transition. मतलब कि हमारे Automata में दो चीज़ें होती है, स्टेट्स एंड ट्रांजिशन, जिसमें स्टेट होता है उसको हम सर्कल से रिप्रेजेंट करेंगे और ट्रांजिशन को हम एरो से। अभी आगे हम इसके एग्जांपल समझने की कोशिश करेंगे। तो आप अगर मेरे चैनल पर नए नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए। और अगर आपको Automata और Finite Automata में कोई डाउट है तो मुझे नीचे comments section में पूछ सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर ज़रूर कर दीजिए। Thank you very much.